चलो आज मैं आपको जेसिबी कैसे प्रॉपरली चलाते हैं इसके बारे में बताऊंगा। तो स्टीयरिंग के पास में एक गियर का डंडा होता है, जैसे ही उसे आप आगे करते हैं तो जेसिबी आगे के साइड में जाता है। अभी हम उसे न्यूट्रल करते हैं। न्यूट्रल करने के बाद में पीछे के साइड में वो डंडा करते हैं तो मशीन पीछे के साइड में जाता है। अब ठीक से ध्यान में रखिए कि स्टीयरिंग के पास में एक लीवर होता है, वो आगे करने से मशीन आगे जाता है, पीछे करने से मशीन पीछे जाता है। खाली आपको गियर्स के चार लीवर में से कोई तो भी लीवर डालना है। अभी ये लोडर का लीवर है। लोडर का लीवर जैसे ही हम आराम से पीछे खींचते हैं तो लोडर ऊपर के साइड में उठता है। ध्यान से देखिए, लोडर का लीवर पीछे खींचना है तो लोडर ऊपर उठता है, और लोडर का लीवर जब हम आगे के साइड में करते हैं तो लोडर नीचे जाता है। वैसे ही अभी हम लोडर को हमारी तरफ यानी कि बाएं के साइड में वो लीवर अगर करते हैं तो बकेट फोल्ड होता है, और हम उसे दाएं साइड में करते हैं तो बकेट बाहर निकलती है। आप देख सकते हैं वीडियो में, आराम से देखिए, यानी कि अनलोड होता है। तो इसी तरीके से हम आपको अभी पिछले लीवर्स के बारे में बताएंगे। तो प्लीज़ अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए, और हमें अगर इस वीडियो में कुछ इम्प्रूवमेंट्स चाहिए, अगर कुछ नया बनाना है तो आप हमें ज़रूर बताएं। तो अभी हम पीछे का ये साइड से पीछे में दो लीवर्स होते हैं, एक राइट साइड एक लेफ्ट साइड, और उसके ठीक बीच में स्टेबलाइजर का लीवर होता है। तो हम दो ही लीवर अभी आपको बताते हैं। जैसे ही पीछे करके सेंटर में करते हैं तो बूम ऊपर उठता है, आप देख सकते हैं। और राइट साइड का लीवर जैसे ही मैं बाहर के साइड में, अभी मैं जो डायरेक्शन में बताया है तो डिप्पर बाहर निकलता है। अभी बकेट भी हमने बाहर निकाल ली है। थोड़ा आराम से मैं आपको बताता हूँ। मैं अभी कंप्लीट मशीन ऊपर कर लेता हूँ और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए अभी मुझे डिप्पर मैं नीचे लेना चाहता हूँ। ये डिप्पर अभी बकेट फोल्ड किया मैंने, ये बकेट फोल्ड का पोजीशन है, ध्यान में रखना है। ये रिवर आप जैसे बैठते हैं जेसी के ऊपर उसी पोजीशन से मैंने सब बनाया है। अभी ये डिप्पर जो है ये मैं फोल्ड करता हूँ। कोई भी चीज अपनी तरफ अगर आप लेते हैं तो डिप्पर देखिए अभी ऑपरेटर के पास में यानी कि मेरे पास में आ रहा है, ध्यान में रखना है आपको। अभी मैं डिप्पर को बाहर निकालता हूँ। डिप्पर को कई लोग स्टिक्स भी बोलते हैं, तो ये मैंने बाहर निकाला, डिप्पर कंप्लीटली बाहर निकल गया। बकेट में ओपन कर देता हूं। हाँ, अभी मुझे बूम नीचे लेना है तो आप देख रहे हैं मेरा जो दाहिना लीवर है मैंने कहाँ पे किया है।
तो अभी बूम नीचे आ गया। अभी ठीक उसे मुझे बूम ऊपर लेना है। तो देख सकते हैं मैंने मेरी तरफ लीवर, दाहिना लीवर दाहिने साइड में खींचा है तो बूम ऊपर आ गया है। आराम से देख सकते हैं आप ये वीडियो, मैं बहुत स्लो मोशन में आपके लिए ही बनाया है। तो अभी इसे शेयर भी कीजिए ज़रूर। तो अभी जैसे मैंने ये पोजीशन में लिया तो बूम वापस नीचे आने लग गया। तो अभी मैं स्टेबलाइजर का सिस्टम बताता हूँ। स्टेबलाइजर ये दोनों लीवर के ठीक बीच में होता है। जैसे मैं मेरे तरफ स्टेबलाइजर खींचता हूँ तो स्टेबलाइजर मेरे तरफ आने लगते हैं। इनर्स आप देख सकते हैं, यानी कि मशीन नीचे के साइड में जाता है। अब ये मशीन उठाना है तो स्टेबलाइजर बाहर के साइड में करना है, यानी कि स्टेबलाइजर बाहर निकालना है। बहुत ही सिंपल सिस्टम्स है। इस तरीके के वीडियोस हम आपके लिए कंटिन्यूसली लाते रहेंगे। Thank you.